नमस्कार दोस्तों, मैं प्रेमनाथ वर्मा। आप लोगों का हमारे YouTube channel Jadibutikadesinuskhajadi में स्वागत है। जैसे कि दोस्तों आप लोग ये जड़ी बूटी देख रहे हैं तो इसे तो जानते ही होंगे, नहीं जानते हैं तो मैं क्या करने के लिए बैठा हूँ आपको बताने के लिए। तो जैसे कि ये जड़ी बूटी देख लो आप इसको ध्यान से, और ये इसका बीज है और ये पत्ते हैं। इस जड़ी बूटी का नाम है वन तुलसी। वन तुलसी के नाम से जानी जाती है ये, और ये बहुत ही चमत्कारी जड़ी बूटी है। बहुत सारे रोगों में काम में आती है ये, और बहुत ही असरदार जड़ी बूटी है ये। और जैसे कि मैं बताना चाहता हूँ आप लोगों को कि किन किन रोगों में काम आती है ये जड़ी बूटी, उसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो पहले आप लोग पेड़ को देख लो अच्छे से और ये पत्ते को देख लो। ये वन तुलसी के नाम से जानी जाती हैं और ये बहुत आसानी से मिल जाती है, हमारे खेतों में मिल जाएंगी, हमारे बाग में मिल जाएंगी, जंगल में मिल जाती हैं, मतलब बहुत आसानी से मिलती हैं। और ये इनकी सात प्रजातियां होती हैं। तुलसी जैसे तुलसी होती है वैसे ये है वन तुलसी। तो ये बहुत ही चमत्कारी जड़ी बूटी है। तो आप लोगों को बताता हूँ मैं कि ये किन किन रोगों में काम में आती है। तो सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा, बहुत सी लेडीज़ों के योनि से बदबू आती है। तो बदबू आती है और बहुत ज़्यादा बदबू आती है, इन्फेक्शन हो जाता है। इन्फेक्शन होने के बाद वो बदबू आने लग जाती है, बदबू जाती नहीं है। बहुत बहुत लोगों के साथ ऐसा होता है। तो बदबू ये उसी के लिए है जड़ी बूटी, बदबू जाने के लिए। तो आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है कि इसमें से आपको पाँच लीटर पानी ले लेना है, पाँच लीटर पानी, और ये पत्ते जो हैं पचास ग्राम पत्ते इसके ले लेने हैं, पचास ग्राम पत्ते लेने हैं और पाँच लीटर पानी, और बीस ग्राम आपको फिटकरी लेना है। ये सबको उबाल देना है, उसमें डाल के काढ़ा जैसे बनता है वो काढ़ा बनाना है। और पाँच लीटर पानी को आप गला के चार लीटर करो, एक लीटर पानी गल जाए, एक लीटर पानी गलने के बाद आप उस पानी को उतार दो, उतार के रख दो और उस पानी को ठंडा होने दो, और उसको एक बोतल में या किसी बर्तन में आप रख लो और उसी पानी से आपको आपकी ऊनी धुलना है। अंदर तक अच्छे तरीके से आप धुलेंगे तो दो से तीन दिन में आपके योनि से बदबू जो आती है वो एकदम ख़त्म हो जाएगी, और जो इन्फेक्शन हुआ रहता है, दाना दाना वगैरह हो जाता है उस पर, वो भी सब ख़त्म हो जाएगा। आपको ऐसे एक हफ़्ता तक करना है, एक हफ़्ते में आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ऐसी वीडियो देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को दबाओ, लाइक करो, कमेंट करो।